तो साइन थीटा क्या होता है देखो जो 90 होता है इसके अपोजिट जो होता है हाई पोटिनियोज हो गया अब थीटा जो एंगल होता है अभी पहले मेरे को सुनो थीटा जो एंगल होता है इसके साथ देखो 90 का पोजिट तो हाई पोटिनियोज हो गया अब थीटा के साथ दो साइड है तो आई पोटी न्यूज और एक क्या है बेस ये परपेंड़िए अगर थीटा मैं ये लूँगा मैं दो फिगर बना देखता हूँ अब इनाइंटी के सामने ये तो क्या है आई पोटी न्यूज और मैंने थीटा ये लेलिया तो आप बेस कौन सा हो जाएगा बेस साइड बाड़ा बी-सी ये बेस होजाएगा ये परपेंडीकुलर होजाएगा ये समझ महागी ना बात आप इस साइड थीटा क्या होता है ये क्या बताओ पर फेले पी बाई है थीटा क्या होता है थीजिद्ध पीजिद्ध है स्थीद्ध पीजिद्ध क्या होता है युद्ध है इसको ऐसे भी आद रखना बन बाई साइन थीटा सरहां याद है सीकेंट थीटा H बाई B H बाई B और 1 बाई कोस थीटा 1 कोस 4 थीटा B बाई B और 1 बाई 10 थीटा 10 थीटा समझा गी हो कि बाद Yes Sir बास आभी से मैं कुछ भी नहीं है अब हम क्वेशन नमबर 3 पर थे साइन ए है 3 बटाचिया अब ट्राइंगल बना लिया गरो राइट एंगल ट्राइंगल बनानी है अब साइन एंगल ये लिया होगा है देखो पेटा ये 90 है तो ये क्या है तुम्हारा अब साइन ए एंगल ये है तो बी कौन सा होगा ये होगा या ये होगा तो नीचे वाला ये बी होगा ये तुम्हारा पी होगा तो साइन ए क्या होता है पी बाई है तो पी कितना होगा तो मारा तीन हो गया तो बी निकालना है तो हम किसका यूज करेंगे हमें पाई था गोरस का एट स्केर इए इकल क्या होता है पी सकेर प्लस बी स्केर प्लस प्लस 2 बाई हुआ तो 4 का स्केर पी स्केर तीन का स्केर और बी स्केर हमने निकालना है 16 9 जमा मैं 21 beginning 2 क्लों 22 अभी तो B कितना आजाएगा बिटा रूट रूट 7 तो यह कितना आगा रूट 7 तो एब कोई साभी इन में से 6 के 6 पूछ लो जाएगे अब इसने कहा है को से बताओ को से क्या आएगा क्या फार्मूला होता है अब बी कितना है तुमारा रूट 7 एच कितना है चार तो यह अंसर हो गया और क्या पूछा है इसने टैने टैने क्या हो जाएगा बेटा क्या होता है यह पी बाई पी कितना है तीन यह कितना है रूट 7 यह अंसर हो गया बस फूर्थ क्वेस्टिन यह कहता है फिफ्टीन कोट ए इस इक्वल टू बी है एट है क्या है 15 कोट ए एट है तो बताना क्या है साइन ए बताना है और क्या बताना है पहले हम कोट ए को अच्छी तरह से लिख लें कोट ए क्या हो गया बेटा बी बाई पी यह पंदरह अनुरीन लिया हो एट बाई क्या हो गया फिफ्टीन होता क्या है यह गुडिया कॉन बोल गया बी बाई बी बाई पी वेरी गुड फिगर बनाओ राइट एंगल ट्राइंगल बनानी है अगर यह ए दे रखे हैं तो यह ए लेख लिए आरो ताकि को दिक्कत ना हो ठीक है से बी बाई पी बी कितना है बिटा आपका आठ और पी कितना हो गया पंदरा पी यह है ने यह पंदरा हो ठीक तो तुम्हारा यह बी बाई पी होता है ना बी कितना था आठ यह गलत लिए यह तो आठ हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा क्यूंकि यह गई तो पहले अपने एच पी भी छांट लिया हो यह 90 क्या होता है है एंगल यह है तो साथ लगता क्या होता है बेस और यह क्या हो गया आपका पी एच पर पेंटिलर यह समझे मागए यहां तक से कि यूजियर गैसंग ओए हम है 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 ऑट का स्क्वेर टाइग फंदरा का स्क्वेर और यह 289 किसका स्केर होता है 289 सेवंटीन का स्केर भी याद कर लो 279 कितना अगया 17 इन क्वेस्टिंग्स में क्या होगा यह दो देगा तीसरे को पूछेगा और फिर उनमें यह रेश्यों पूछेगा 289 कितना है 15 इस अभी निकाले 17 इस इस सीकेंटे किसका होता है कोस का उल्टा कोस होता है भी भाई एच तो है एच भाई भी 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 सतरा बटे में आट ठीक है सीकेंट ठीक है इस ने दे दिया 13 बटा बारा तो कह ता बाकी सारे बता हो बाकी सारे क्या होगे साइन ठीक होता हो अब सीकेंट ठीक है अब सीकेंट ठीक हो है ये तेरा फिगर बना लिया रहो फिगर बहुत जरूर ये बेटा अपनी अपनी आदर देखो ये बीशी बना लेता है को सी बना लो एक नाइंटी डिगरी लेलो एक थीटा लेलो अब ये नाइंटी लिया है ये तो क्या हो गया आपका है थीटा के साथ लगता क्या हो गया बेस अर बेस अब दिया चाहा है सीकेंट थीटा तेरा बटा बारा सीकेंट थीटा क्या होता है प्र विपस्ते तुमारा बेस अब अब आड अब एच कितना हो गया तुमारा थेरा और बी तना हो गया बारा थेरा और पी निकाल लेंगें कैसे निकाल होगे पर्मूला क्या है हैetty square P square H कितना है ज़का 13 और B कितना है 13 13 12 169 P square 12 का कितना हो गया तो यह पत्री सा गया है तो प्त्री तुम्हारा कितना गया फाइफ पाइफ अब साइन ठीटा क्या होता है यह बता हूं पी बाइच पाइच पी बाइच तो क्या हो गया पांच बटे में तेरा कोस थीटा कितना हो गया पी बाइच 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 यह सिक्स्थ क्वेस्टिन है यह कहता है अंगल A is equal to angle B है जहाँ कॉस A कॉस B है तो देखें यह अंगल B भी हो तो कोई ट्राइंगल है पेटा यह A है यह B ले लिया तो यह C पर क्या रहेगा 90 यह H है यह क्या हो जाएगा A के लिए तो यह बेस देखो एंगल A के लिए तो यह बेस यह P और इस B के लिए क्या हो जाएगा यह बेस सर बी के लिए पर्पेंडिकुलर बेस और बेस पर्पेंडिकुलर है तो यहाँ गीवन क्या है गीवन इसने दे दिया को से एज इक वर्ट को सब्सक्राइब दे दिया को से क्या होगा को से क्या होगा बेटा पता ही हो बी बाइट बी कितना है तर बी बारती गारी के कि उसन पर कौन सी जान किस ने जाना था आई यास उस ने जाना था जदी के जाना तो बी बी के आफटा यहां पर एसी और यह क्या है इप अब को स सब्सक्राइब बी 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 को स बी यह है तो यह बेस हो गया और यह क्या होगा अब परपनिकलर होगा और को स होता कहा है बी बाईई है, तो यहन सी کیा हो झाओगाग एक बी में बाईब़ से बाईबी हखैं किया क्या कोस कोस कॉस भी तो क्या हो गहा गीं, यू थी क्वाईबी तो वब शी वाईबी previous ॥ट्ट ऽंबै अब तो जा हो गया, एस में आज इस बाईबर । A-C बराबर अभी Oh Sam मैं अब A-C और B-C बराबर आगे तो साइट बराबर होँ तो इनकि भिका होते हैं बराबर मैं एक पोजिट अंगल क्या होगा बी और B-C क्या पोजिट अंगल क्या होगा ए करन क्या लिखेंगे अब इंगल को अपजीट two equal sides are also equal अगर दो side बराबर हैं बेटा तो उनके opposite angle बराबर होंगे और दो angle बराबर हैं तो उनके opposite side भी बराबर होती है किसी भी triangle के अंदर ठीक है अगर नहीं यह बात समझें सारी आज आसान लग रहा हुआ काल उट पटांग लग रहा था है सरू सरू में कोई concept पड़ते हैं तो ऐसा ही लगता है लेकिन इस में तो कुछ है ही नहीं बेटा तम उन पी बी एच साट ने अब यह 90 है हार क्वेस्टिन में राइट अंगल ट्राइंगल मिलेगी अरे एक छाय नंबर आ क्वेस्टिन जरूर आ होगा है और वो भी इस राइट अंगल इस इस में छाय नंबर का यह बहुत इंपोर्टेंट चैप्टर है जो कर रहे हो न तम यह यह प्लस वन में दी प्लस टू में जिसकी ट्रिक्नोमेट्री बढ़िया होगी वो मेथ में मार नहीं खता फिर कभी तो बिटा देखो ओ एम पी ले लो या एबी सी ले लो एबी सी ले लो तो इसमें क्या है बिटा साइन थीटा दे रखेंगे कोस थीटा साथ बटाठ दे रखेंगे और जिसकी वैलू निकालनी है वो है एक जमा साइन थीटा एक माइनस साइन थीटा एक जमा कॉस थीटा और एक गटा तो जिसकी वैलू निकालनी है और इन गोर करो ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी कौन सा फर्मूला हो है कड़िये मतना ये फर्मूला ने दोर आले है और आज भी बेजी मन पीडियेफ आज मैने नॉम्मी के जो कोईज में घल्प कर सकते हैं वो सारा मैटीरियल बेजे हैं देखिया तम ने तड़का दस मिया बेजुआ तो तम ने के देखिए तो नॉम्मी के सारे फ़्रमूले हैं पूरी नॉम्मी के सारे फ़्रमूले है और आज दसमी का तड़का दसमी बेज़ुआ तो पूरी दसमी की किताब के फार्मूले है आदे गंटे में पूरा मैध दो रहा है जागा और जो है नमबर बड़ी आओंगे फिर अपने फार्मूले दो रहा है वो दोनों बेनिफिट देगा कुईज में भी और पूरे साल याद राकी हूँ सारी किताब के मोटे मोटे मानब जो ने चोड़ है वो लिख दिया है Okay sir A प्लस B इन्टू A माइनस B क्या होता है वेटा A स्केर माइनस A स्केर माइनस B स्केर होता है न यह Yes sir तो 1 plus sin theta, 1 minus sin theta क्या हो जागो 1 square minus sin theta theta fazore 1 plus cos theta, 1 minus cos theta क्या हो जागो 1 plus cos theta, 1 minus cos theta ठीक है और तो हैCos theta नो दे दिया 7x8 अब मैं ये theta ले ले लिता है तो कउस्स टीटा कॉस्स क्या होता है पी वाई बी वाई है को श्टिटा क्या होता है कि इस ड incompetent अच को ढदे थिटा क्या होता हैرت अचां है को अब ऋगया ओगया और व्र हो गया है कि आ X square is equal to P square plus B square. कॉन बोल रहा है बटाजी? सर्दिश्या बोल रहा है. वंता. बीश्या कि दावाज कोने बटाजी? तबादब गारना है जाना बेरा ना मेरा नानी अपार. पिटा? सर मेरा नाम ममता है. तो ममता. 8 का स्केर कितना हो गया 64? 47 49 94 24 45 25 25 25 5 तो ये पी आगया था ना तुमारा मैंने कड़़बड कर दी है P is equal to 5 तो क्या क्या चाहिए बिटा इसमें एक साइन थीटा चाहिए साइन थीटा क्या होता है P वाई ए पांस बटे में कितना हो जाएगा 8 8 और 1 माइनस कॉस थीटा का स्कुएर कॉस थीटा दे ही रखा है 7 बटा 8 तो यह होगा 1 माइनस 25 बाई 64 और 1 माइनस 49 बाई 64 उपर 64 एलचेम आ जाएगा तो क्या बचेगा 64 माइनस 25 नीचे का बचेगा 64 माइनस 49 64 से 64 कट जाएगा यह सर यह कितना बचेगा 49 यह 25 यह आनसर आएगा तो लोजिक भाई है एक ट्रिक्नोमेट्रिकल दे देगा बाकी की चाहिए हमने वैल्यू किसकी चाहिए थी साइन की साइन निकाल लिया क्या होता है पी बाई एच इन बी बाई एच दे रखिया था पी निकाल लिया पहले साइन निकाल लिया वैल्यू करता है कोट स्केर थीटा इसकी गहले बताओ अब यह कोट और थिटा अलग लग नहीं है यह कठ्ठ हो या अब बिटा इस्केर नज़े लेखे लो चाहे वो लेखे लो अब कोट थिटा क्या होता है कोट का क्या फर्मूला है तो बी बाई पी बी बाई पी यही न B कितना था है? 7 B कितना है? 5 यह हो जाया 7 by 5 का all square 5 49 by 25 यह answer 5 एक answer ग्स्टर एक ओर सर नेक्स बीस्टिन 8 थ्री को पे इस इक्वल टू फोर और वेल्यू निकालनी है बिटा वन माइनस टैन स्क्वेर एग और वन प्लस इसकी और यह बताना यह किसके बराबर है तो हम इसकी वैल्यू अलग से निकाल लेंगे लेचस की यह क्या है लेचस है यह क्या है अगर दूनों की वैल्यू बराबर आगी तो इसका वाला बराबर है नहीं तो नहीं है अब कोटे दे दिया यह स्वेर टीन पूरें लेख लो चार बटा तीन, ट्राइंगल बना लो, यह तु बेटा, इसमें यह एंगल है, तो यह क्या हो जाएगा, बेस, यह क्या हो जाएगा, परपेंडी कोट क्या होता है, कोट क्या होता है, बताओ, बी बाई पी, बी कितना है, चैयार, पी कितना होगा, तीन, तो एच निकालेंगा, एच कैसे आएगा, तो एच स्क्वेर इगल तो थरी का स्क्वेर प्लस एफोर का स्क्वेर, नो प्लस में सोड़ा, एच कितना होगा, पांच, पांच, अब हम LHS को सोल करते हैं, LHS में है, 1 माइनस 10 स्क्वेर ए, 10 स्क्वेर ए, और 1 प्लस 10 स्क्वेर ए, 10 A कितना होगा, बताना, 10 क्या होता है, तो 3 बटा च्यार, ठीक है, तो यहां रख दो, एग गटा में 3 बटा च्यार का स्क्वेर, एक जमा में 3 बटा च्यार का स्क्वेर, एक गटा नो बटा स्क्वेर, एक जमा नो बटा स्क्वेर, यह क्या जाएगा, स्क्वेर उपर एलसीन, 16 माहिनीस, 10 क्यार, less than 5, 7 बटा 16, यह 25 बटा 16, सोडा से सोडा कट गया कितना अगया साथ बटा पच्छिस साथ बटा पच्छिस left hand side साथ बटा पच्छिस है अब yes sir right hand side हाँ नो रह इस में क्या है cos के रे माइनस है sin के रे cos है चाहिए cos का इस बटाओ को से का फार्मूला क्या है तो चार बटा पांच ठीक है ना और साइन ए बटा साइन का क्या होता है यहां रख दो फोर बाय फाइव का होल स्केर थरी बाय फाइव का होल स्केर 16 बटें पत्चीस, 9 बटें पत्चीस लगो तम कितना गया पत्चीस, 16 कॉला नो सबस्क्राइब इसने पूछा था किया बराबर है तो क्या लिखेंगे हां यह बराबर है यह बराबर है एक लाए पर्शन नमबर नो तेरो ए बीसी ये वेटा टैन एक बड़ा रूट तीन दे रखे रहा है हुआ है ठीक है एक बट रूट नहें रूट था रूट थीन तेन क्या होता था थो cameras पी भाइपी ऐ तो पी कितना है वान जाल बी कितना है स्टीन ए तो ये टो तुम्मरी ही तो ये तुम्हारा एच हो गया ये तुम्हारा इसर ये तुम्हारा अभ्यों गाये तो मैं इस रहनाहिए чет प्रार एस निकालना है पहले परमुला होता है अइस carbon सर्पाइथागुरस थोरभ बाई इंटेलिजेंट होगे तम तो वन प्लस में थरी एच स्क्वेर कितना के बटा च्यार एच कितना होगे च्यार सत्तो वह रही है यह दो होगे है अब इसे ने जो वैल्यू पूछी है ने मिटा वो कह रहा है साइने कोसी प्लस कोसी साइन सी तो साइन की वैल्यू क्या होगी बताओ साइन क्या होता है तो एक बटे में दो यस सर ठीक है ना कोसी अब सी एंगल यह है तो क्या यह एंगल चेंज होती क्या बदल जाएगा सर बेस और परपेंडिकुलर है जो बेस था वो परपेंडिकुलर हो जाएगा जो परपेंडिकुलर हो बेस हो जाएगा बेस हो जाएगा सर अब इसने कोसी बोले है तो कोस क्या होता है B by H B by H B for Bus B for Bombay B by H होता है तो इस C के लिए B ये था तो एक बटा दौ ही हो गया कोस A कोस A क्या होता है B by H B by H तो रूट 3 by 2 ठीक है, और साइन सी, ये सी है, तो साइन, साइन क्या होता है, पी बाई एच, तो इस एंगल के लिए, पी कौन सा है, बेटा, सर, ए वाड़ा, ये वाड़ा ना, रूट थरी, ये सर, ये वन, ये सर, सर, पी बाई बी, बेटा, मैं कह रहे है, वन बाई रूट थरी, गलत बहुत, सर, रूट थरी बाई टू, साइन सी, कितना आएगा, ये सर, बोला, रूट थरी बाई टू, ठीक है, साइन ए, कितना आएगा, पहले तो ए ये है, तो पी और बी तुमारे दिमाग में सैटल रहे हैं, ये फटा ये पी है, ये बी है, ये है, साइन क्या होता है, पी बाई एच होना होता है, तो वन बाई टू होगए, कोस है, अब कोस होता है, बी बाई एच, और एंगल ये है, तो ये बी है, ये पी है, ये है, बी बाई एच, रूट थरी बाई टू, और कोस सी, अब कोस ये है, C तो इसके यो B है यो P है और cos क्या होता है B by H होता है तो 1 by 2 ये value रखेंगे तो अब हमारे पास sin C था sin C कितना है था बटा root root 3 by 2 एक बटा 4 root 3 root 3 गुना होगे 3 2 दोनी 4 4 लगो तम एक जमा 3 4 बटा 4 तो वनाएगा सरिस्ता उसके बाद इसमे और भी निकालना था बटा और क्या निकालना है इसमें second part है इसका cos A cos A cos C minus sin A और sin C अब cos A कितना आया था 1 by 2 1 by root 3 by 2 था बटा ये ये बेक्टों cos A कितना था root 3 by 2 cos C 1 by 2 sin A 1 by 2 sin C root 3 by 2 तो ये हो जाया बटा root 3 by 4 minus root 3 by 4 root 3 by 2 0 जाया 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 root 3 by 2 question number 10 11 question है total इसमें 10 में पहांगो yes sir P को आर क्यों समकों है क्यों पहां पहाँ है तो ये पी ले लेते हैं ये आर ले लेते हैं ठीक है yes sir तो इसने कहा P क्यों पांच है, यह पांच ले ले हैं, और यह कहता है बेटा P क्यों, PR, और यह PR है तुमारा और R क्यों, इनका जोड है, पच्छिस सैंटिमेटर, तो अब एक को एक्स ले लो, तो दूसरा क्या हो जाएगा, पच्छिस माइने से, 25-x तो पहले हम यह x नहीं निकालेंगे यह हो जाएगा यह क्या हो गया पी हो गया बी और यह क्या हो गया तुमारा पी फार्मूला क्या है h square is equal to p square plus b square तो x square is equal to p square 25-x का उल स्केर प्लस b का square पांच का square अब यह 25-x का whole square कैसे खुलेगा सर ए माइनस b के whole square वाड़े फॉर्मूले से सर ए सर a square minus a square plus b square minus 2ab यह तो गलत है और को बताए मेरे को तर a square a square minus b square a square plus b square minus 2ab यह होता है यह होता है ठीक है बेटा ऐसा एक question है वाड़ा था यह वे y plus 3 था whole square आया धना distance फॉर्मूले आड़े में root 10 था फॉर्मूले था फॉर्मूले था फॉर्मूले था यह जो y plus 3 था whole square है किसी भी बच्चे ने सही नहीं खोल रख्या था मेरे को बड़ा दुख हुए किसे ने तो y square plus no लेख दिया यो किसे ने y square यह होता है बटा इसका square इसका square y square plus 3 का square plus में 2 into a b 2 into y into 3 minus वाड़े मेरे इसमें यह फर्क होता है यहाँ minus होता है यहाँ दोनों plus ही होते हैं यह आ जाएगा 625 plus x square minus 50 x इसकी जगह यह लिख सकते हैं तो यह क्या हो जाएगा x square 625 625 plus x square minus 56 plus x x square से x square कट गया 625 में 25 जोड़ो कितना हो गया 650 और 650 बराबर क्या हो जाएगा यह 56 इसका 600 650 बराबर कितना हो गया x को एक तरफ रखते हैं यह multiply था ही दरा के divide हो गया 13 बराबर x तो x कितना आगा तो मारा 13 आगा तो यह कितना बच गया बच गया बच गया देखो यह 5 था इन दोनों गाजोड 25 था यह x ले लिया तो 25 माइनस x हो गया ठीक है तो यह हो गया x स्केयर 25 माइनस x का all स्केयर प्लस 5 स्केयर ब्रैकेट बाड़े को all स्केयर बोलते हैं हाँ सर पता है तो 25 माइनस x का all स्केयर क्या हो जाएगा 625 625 क्लस x स्केयर माइनस में 2 गुणा 25 गुणा x क्या हो जाएगा 50 x हो जाएगा 50 x अब x स्केयर x स्केयर से कट जाएगा दुनों साइड गटके नहों